वेल्कम बेक तो मैं चैनल एंड आज की इस वीडियो में आपको तिखाने वाला हूँ लाइफ वोई में क्रेप लाइन कैसे दालते हैं बैसिकली मैंने आज की इस वीडियो अपने फ्री टेम में जाके स्पेशली बनाने के लिए सुचा बिकोज बहुत सारा ऐसा काम है जो बहुत सालू के बाद मतलब कभी कबार आपको च्यार पांच कोंट्रेक्ट किया उसमें एक पर करने मिलता है या फिर कभी कभी कोई-कोई लोग ऐसे जिनका बहुत सारे वेसल्स होगे कभी चेंज नहीं किया जो लाइफय कोई काम है आपको डिखाने वाला हूँ मार्किंग कैसे करना है आपको बहुत होगा उसके लिए एक्सक अपको लाइण मार्किंग आएग वो सब दिखाया मैंने और स्पशियली यह एलएसे एफफय का काम है so life seeing appliances or fire fighting appliances के अंदर आता है यह सब काम so normally officers करते है लेकिन बेटर आप सभी लोगों को मालूम होना चाहिए ratings को भी मालूम होना चाहिए officers को भी मालूम होना चाहिए so cadet lock specially third officer हो गया या फिर AB, boson, oas न लोग को इसके लिए निए यह वीडियो बनाय है सो मैंने नॉर्मली एक क्लिप डाल रखा है और लग से जो कि मैंने अपने केबिन में आप लोगों को दिखा है वो थोड़ा एक क्लोज अप वीडियो बनाया हुआ है सो होफुली आप लोग को समझ में आ जाएगा उसमें सो चलिए मेले चलता हूँ आपको लाइफ वोई में ग्रेब लाइण के से जानुर तेव आ बसpes सेम सभी होल्स के पास मार्किंग कर लेना है और लास्ट में यहाँ पर आप लोगों को एक चीज और बताना चाहूगा जो लास्ट वाला एन्ड है वहां पर जो लास्ट वाले लाइफ वोई के साथ जो मार्किंग करोगे उसमें कम से कम 2-3 इंच एक्स्ट्रा ही रखके आप लोगों को काट लेना है एंडेन कटिंग के बाद आप लोग को यह याद रहे कि लास्ट वाले जो एंड है वो थोड़ा लाइटर से स्टिक कर लेना है ताकि वो आप लोगों को स्प्लाइसिंग करने में दिक्कत ना हो देन लाइफ वोई का लाइन काट लेने है एंडेन आप जब यहां पर रोप आपको डालना है तब आप नीचे से उपर यहां उपर से नीचे कौन से भी साइड डाल सकते हो लेकिन यह याद रखना है कि आप जब ट्रेंड रोप है उसमें एक स्ट्रेंड उठा के उसके लोगों को ट्रेंड उठा के उनके बीच में से जो लास्ट वाला एंड है वह पास करना है आप वीडियो में जीसे देखी सकते हो कि वहां तक मार्किंग और इतना याद रहे कि आप लोगों को मार्किंग जहां से किया है वहां से एक लाइन इस तरह से अंदर रख के देखना है ताकि सभी लाइन इतनी उतनी आनी चाहिए अंदर कि एंदेन सेम चीज करना है लास्ट करना है नेक्स्ट यहां पर मैंने एक और अलग से छोटी सी वीडियो डाल रखे ऊपर सो आप लोगों को उसमें भी फाइदा होगा जब भी स्प्लाइसिंग करनी रहेगी तब और यह ध्यान रखना है जो सेंटर में सभी रोप्स इक्वल आनी चाहिए ठाकि आपका जो भी ग्रेब लाइन पास किया होग वो परफेक्टली हो इस तरह से देख लेना है आपको लास्ट में यहां पर आप लोगों को सभी एंड जो लास्ट के दो एंड है उसके सभी स्ट्रेंड ओपन कर लेने हैं कुछ इस तरह से यहां पर आप लोगों को एक चीज याद रखना है कि सभी एंड एक दूसरे के बीच में होने चाहिए यहां पर एक टीप पर चाहे तो एक साइड पर टेप भी मार सकते हो आपको थोड़ा इजी हो जाएगा और दोनों को इस तरह से टाइट पकर के रखना है यह ध्यान रखना है कि यहां पर स्ट्रेंड देख सकते हो आप एक को ओवरलेप होके दूसरा ओपन करना है जिसे कि यह वाला एंड देन ओवरलेप करना है और यह ध्यान रखना है कि आपको राइट हैंड टू लेफ्ट हैंड साइड ही डालने है सभी एंड सभी एंड आपको राइट टू लेफ्ट ही डालने है यह बिलकुल ध्यान में रखना है कहीं पर भी मिस्टेक नहीं करनी है और जहां पर फर्स्ट वाला स्ट्रेंड डाला उसके जस्ट बाजु वाला जैसे मैंने दिखाया वैसे ही आप लोगों को उसके बाजु वाला उठा के उसमें डालना है ताकि वो ओटोमेटिकली एक के उपर ओवरलेप होई आरो एंड एक बार पास हो जाए उसके बाद जैसे कि मैंने सेकेंड हैंड के लिए क्या करना है वो भी दिखा रहा हूं मैं आप लोगों को एक छोड़के दूसरा एंड उठा के उसके ग्रोज डाला है और बेटर अगर आप लोगों को समझ में यह नहीं आ रहा है एक दो बार आप वीडियो डेखोगे देन आप लोगों को ओटोमेटिकली समझ में आ जाएगा और यह चीज ऐसी है कि आप लोग साल में बहुत कम बार करते हो आपको यह चीज भी मालूम होनी चाहिए त्याकि हो सकता है तो वीडियो डाउनलोड करके आप अपने पास भी रख सक एसे ही चारो रोप्स तीन बार एक साइड अधर साइड तीन बार पास करना है एंड कुछ इस तरह से हाट से कर लेना है ताकि आप लोगों को कुछ प्रॉब्लम ना हो और उस तरह से हाट तोनों हाट के बीच में आप रप कर लोगे देन ओटेमेटिकली वो स्ट्रेंड सब अपने आप ही उसमें सेट हो जाएंगे इसी तरह से आप लोगों को सेम दूसरे साइड भी कर लेना है एंडेन लास्ट में रप कर लोगे आप तो ओटोमेटिकली सब सेट हो जाएगा उसमें लेकिन ये ध्यान रखना है कि एक छोर के एक एक को ओवरलेप होके डालना है आप लोग को और राइट टू लेफ्ट डालना है ये बिलकुल ध्यान रखने वाली चीज़ है चारो प्रें राइट टू लेफ्ट ही डालना है एक भी लेफ्ट टू राइट नहीं करना है एंडेन आप कुछ इस तरह से रब कर लोगे आपका लाइफ वोई में ग्रेब लाइन सेट हो गया अभी लास्ट में फीनिशिंग कैसे करना है वो भी मैं आप लोगों को बताता हूँ और इस तरह से पूरा हो जाने के बाद आप लोगों को जो लास्ट के एंड बचे हुए है वो हाफ इंच छोर के कुछ इस तरह से काट लेने है सब आप लोगों को हाथ में कुछ पेहन लेना है और लाइटर से लास्ट वाले जो एंड है वो इस तरह से बर्न करके थोड़ा थोड़ा बहुत फिनिशिंग करना है पूरा ऐसा नहीं करना है कि फुल जला दिया आप लोगों ने थोड़ा बहुत फिनिशिंग के लिए कि इस तरह से यह करके जो खुले हुए स्ट्रेंड है कि उसको बराबर चिपका देने हैं सेम डूसरी साइट भी करना है लेकिन यह ध्यान रहे कि हाफ इंच आप लोगों को छोड़ना है बिल्कुल कट्टू कट नहीं काटना है नहीं तो वो स्ट्रेंड वहाँ से हो सकता है निकल जाएगा सो सेम प्रोसेस हम दूसरी साइट भी करेंगे एंड फाइनली हमारी क्रेब लाइन तयार हो चुकी है लास्ट में आप लोग को रब भी कर लेना है इस तरह से और देख सकते हो आप यहां पर पर्रफेक्ट हमारा क्रेब लाइन आ गया है लाइफ वही में सब्सक्राइब करेंड लाइन जाएब लाइन तरहीं लाइन सब्सक्राइब को रोड़ कर देख वाटिय।